नमस्कार दोस्तों हिंदी निव जफेर्श में आपका स्वागत है दोस्तों भारत के डिफेंस सेक्टर के लिए एक बहुत बड़ी निव जा रही है जो भारत अपने डिफेंस में एक्सपोर्ट को तो बढ़ा ही रहा है साथी साथ अपने दुस्मनों को बहुत अच्छे सा चुनौती भी दे रहा है उन को ये बता रह आया कि हमें आपकी केयर नहीं है बिल्कुल भी अगर आप हमारे बिरोध में रहेंगे तो हम आपके लिए कुछ भी करदेंगे फिर आप हमारे को देख नहीं सकते हो कि हम किस तरह से आपको परिशान करदेंगे दोस्तों दरसल ये खबर जो आ रही है ये अर्मेनिया जह वो देश यह अजर्बायान और तुरकी के बीच में तो दोस्तों आपको बतादे कि भारत ने अपना अकास एयर डिफ्रेंस इस्टम अर्मेनिया को अब डिलीवर करना सुरू कर दिया है भारत और अर्मेनिया के बीच में डिफेंस को ले करके एक डील हुई थी जिसमें उन्हें ये था कि वह आकास एयर्ट डिफेंस सिस्टम भारत से परचेस करेंगे तो भारत ने अब उसकी डिलीवरी दे दिये अब कुछ कुछी समय में जब ये पूरा डिलीवर आज़ आएगा तो कुछ उनको ट्रेनिंग इसकी दे देगा भारत और उनकी यहां इसको डिपलॉय करा देगा अब दोस्तों अब क्या है कि अर्मेनिया को आखिर इसकी जरूरत थी क्या दरसल दोस्तों आपको बता दें कि अभी मिसाइल थे बैलिस्टिंग मिसाइल थे इनकी वज़े से अर्मेनिया की हार हुई थी साथी साथ अर्मेनिया ने अर्मेनिया को नुक्सान हुआ था जो तुर्की के ड्रोन थे ते अर्मेनिया को अजर्बाइजान को और अजर्बाइजान ने उस ड्रोन का इस्तेमाल किया तो उसे में युद्ध मैं और अर्मेनिया उसकी बिचे से हार गया। स्टार्टिंग में जब युद्ध चल आथा तो अर्मेनिय युद्ध में बहुत आगये था उसने बहुत- अजबा शयन अच्छी अक्का और आप को बता दें कि अर्मेनिया की एइयर डिफेंस सिस्टम था नहीं तो यह कोई वैसा मतलब फाइदा नहीं ले पाए और युद में हार गया जिसकी वज़े से इनको अपनी बहुत सी जमीन का नुकसान सहना पड़ा इनको बहुत नुकसान हो गया तो इसके लिए अब अर्मेनिया को यह चाहिए था कि जो क्रूज म स्टार्ड हो गई तो यह अर्मेनिया के लिए बहुत ही बड़ी चीज़ है कि अब इसके पास वह एयर डिफेंस सिस्टम होगा जिसकी वज़े से अब यह उन क्रूज मिसाइल और बैलिस्टिंग मिसाइल को जवाब दे सकते हैं क्योंकि अब यह जो एयर डिफेंस सिस्टम आटोमेटिक उसको डिटेक्ट कर लेगा और उस मिसाइल को उड़ा देगा जो भी आएगी तो यह तो अपना इन्होंने सेफटी कर लिए अर्मेनिया ने इससे दोस्तों भारत आखिर कैसे किसी से पंगी ले रहा है कैसे उसको समझा रहा है आपको बता दें कि तुर्की अ पुल्टे सीधी बात बोली है और इस पेशली जम्मू और कश्मीर को ले कर गए अभी अजरबायान के जो लीडर है यह आये थे पाकिस्तान इन्होंने बहुत ही स्ट्रॉंग तरीके से इस मुद्दे को उठाया था यह जम्मू और कश्मीर के मुद्दे को भारत ने भी सो आपकी लड़ाई जगड़े हो रहे हैं तो हम उसको कुछ चीज़े दे देते हैं तो आपको पता लगेगा कि हम क्या कर सकते हैं और साथी साथ तरुकी को भी जवाब इससे मिल रहा है क्योंकि अजरबायजान और तुरकी यह आपस में दोस्त हैं यह दोनों मुस्लिम कंट दोस्त हैं को नुक्सान नहीं करता है तो यह अर्मेनिया के लिए एक अच्छी जीज़ है आपको बता दें कि इससे भारत को कई तरीके से फाइदा है एक तो वह अपने दुस्मनों को जवाब इससे दे रहा है दूसरी चीज़ अर्मेनिया जैसा एक कंट्री हमारा दोस्त भी बन रहा है तीसरा जो सबसे बड़ा फाइदा है वो हमारे डिफेंस मार्केट को है हमको कही न कहीं एक डिफेंस के लिए एक कंट्री मिल गया है जिसको हम अपना सामान बेच रहे हैं इससे क्या है कि एक अच्छा संदेश हैगा दुनिया में कि भारत का भी जो मिसाइल जो डिफेंस सिस्टम से इसको पर्चेस किया जा सकता है क्योंकि अभी क्या है कि कई देश लेकिन खरीद नहीं रहते लेकिन अब पिछले कुछ समय से देखा जा रहा है कि वो देश अब खरीदने के लिए और हमने उस चीज को डिलीवर भी किया है जैसे आपको पता होगा कि अभी कुछ टाइम पहले हम लोगों ने फिलिपेंस को प्रमोस मिसाइल से सेंड करी दी और यह हमारा पहला एक्सपोर्ट था बड़ा सुचे कि यह हमने एक बड़ा चीज बिची दी फिलिपेंस को फिलिपेंस के बाद अब हम अर्मेनिया को सेंड कर रहा है तो यह एक मैस दूसरे देश हमारे डिफेंस सिस्टम को हमारे हथियारों को हमारे मिसाइल को पर्चेस करें यह बहुत ज़्यादा जरूरी है तो अब यह दूसरे देश देखेंगे और इससे उमीद है कि पर्चेस करेंगे जिसमें अब अगला नाम ब्राजील का आता है सायद ब्राजील अब हमसे 10,000 करोल की जो डील करीब कर चुका है उसको वह अब हमसे परचेस करेगा ठीक है दोस्तों अब इससे कुछ और अपडेटेड नहीं हो जाएगी तो मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो ले कराऊंगा धन्यवाद